हेलो गाईज आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वनप्लस के लेटेस्ट अपकमी स्मार्टफोन के बारे में जो की होने वाला है वनप्लस एरोरा So guys, यह OnePlus Nord का ही light variant होने वाला है जो कि कुछी समय पहले spot किया गया था Geekbench पर भी जो कि आपको देखने को मिला था OnePlus Nord light के जैसा ही So guys, यह smartphone बहुती better specifications के साथ आने वाला है Max J ने इसको leak किया है और यहाँ पर आपको Snapdragon 690 का 5G chipset देखने को मिल जाता है So guys, यह smartphone OnePlus की और से एक बहुती cheapest 5G smartphone रहने वाला है जिसमें आपको 690 का एक 5G chipset देखने को मिल जाएगा So guys, यह smartphone इस price segment में बहुती एक cheapest 5G smartphone रहने वाला है जिसमें आपको दो variant देखने को मिलेंगे कहाँ पर आपको एक smartphone में triple camera setup और दूसरे smartphone में dual camera setup देखने को मिल जाएगा बैक साइड में इस smartphone के जो camera model है वो आपको same देखने को मिलेगा Realme के smartphone के जैसा ही और guys, इस smartphone में आपको काफी better specifications देखने को मिल जाएगी इसकी अभी कोई भी specifications के बारे में leak information नहीं आई है लेकिन guys, इसमें आपको back side में 48 megapixel का primary sensor देखने को मिल सकता है और इसी के साथ अगर हम बात करें इसके front side को लेखर तो यहाँ पर आपको एक single punch or design selfie camera के साथ Super AMOLED पैनल के साथ या फिर IPS LCD पैनल के साथ यह smartphone देखने को मिल सकता है So guys, अगर इस smartphone के price range की बात करें तो यह smartphone आपको 20,000 के राउंड देखने को मिल सकता है क्योंकि OnePlus Nord आपको देखने को मिला था 20 से लेकर 25,000 के राउंड So guys, यह smartphone इस price segment में काफी better specifications के साथ आने वाला है और guys, अगर आप इस smartphone के बारे में और specifications की वीडियो जानना चाते हैं तो आप हमारे चैनल को subscribe करें क्योंकि इस smartphone से जुड़े सभी latest update की वीडियो हम अपने channel पर लाते रहेंगे So guys, अगर आपको यह video अच्छी लगी है तो इस video को like करें, share करें और इसी तरह की किसी भी smartphone और technical update से जुड़ी videos के लिए हमारे channel को subscribe करकर bell icon को press करें Thanks for watching मिलते हैं अपनी next video में